नमस्कार, आज हम बारहवीं कक्षा का एक और अध्याय करने जा रहे हैं जिसका नाम है एक साम्राज्य की राजधानी विजयनगर। इसमें हम जितने भी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे वो सारे के सारे इस तरह से प्रस्तुत करेंगे कि अगर एग्जाम में कोई एक भी क्वेश्चन इस चैप्टर से आ जाता है तो आप सीधा-सीधा उसका जवाब लिख सकें और आप पूरे-पूरे नंबर ले सकें। तो आइए हम लोग शुरू करते हैं अध्याय छः, एक साम्राज्य की राजधानी विजयनगर। सबसे पहला सवाल है कि विजयनगर जो साम्राज्य था वो किस नदी के किनारे स्थित था? तो ये तुंगभद्रा नदी के किनारे स्थित था जो हमारे दक्षिण में है। आप भारत के मानचित्र पर जब एक नज़र डालेंगे तो जो दक्षिण में बहने वाली सारी नदियां हैं एक बार आपको वो सभी देख लेनी चाहिए। तो तुंगभद्रा नदी के किनारे बसने वाला जो साम्राज्य था विजयनगर साम्राज्य। और उसी के साथ एक और बात यहाँ पर आप देख लें कि जो सर्वाधिक प्रसिद्ध नहर थी उसको हिरिया ना नहर के नाम से जाना जाता था। तो दो बातें हो गई, तुंगभद्रा नदी के किनारे विजयनगर साम्राज्य बसा हुआ था और हिरिया जो प्रसिद्ध नहर है उसका नाम था। अब आते हैं कि विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई। 1336 ईस्वी में, हमें याद करना पड़ेगा। 1336 में विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हुई और इसकी स्थापना का श्रेय जो है, क्रेडिट जो है, जाता है दो भाइयों को, हरिहर और बुक्का। तो विजयनगर साम्राज्य की स्थापना जिस 1336 ईस्वी में हुई थी और स्थापना जो की गई थी वो दो भाइयों हरिहर और बुक्का के द्वारा की गई थी। ये भी महत्वपूर्ण सवाल है। इसके बाद जो अगला सवाल है वो ये है कि जो कर्नाटक साम्राज्यम किसे कहा जाता है? तो जो विजयनगर साम्राज्य है उसको एक और नाम से जाना जाता था, कर्नाटक साम्राज्यम। ये भी आपको याद कर लेना चाहिए, विजयनगर को कर्नाटक साम्राज्यम के नाम से जाना जाता है। उसके बाद अगला सवाल है कि विजयनगर की स्थापना किसके काल में हुई? जैसा हमने पहले बात की है 1336 ईस्वी में, उस समय दिल्ली सल्तनत पर मोहम्मद बिन तुगलक विराजमान थे। तो विजयनगर की स्थापना किसके काल में हुई? मोहम्मद बिन तुगलक के काल में हुई। उसके बाद जो अगला सवाल है कि विजयनगर का सबसे प्रतापी शासक किसको माना जाता है? किसके शासनकाल में विजयनगर साम्राज्य ने पूर्ण रूप से उन्नति की, तरक्की की? तो उनका नाम था कृष्णदेव राय। ये आप नोट कर लेंगे, कृष्णदेव राय। यहां लिखा हुआ है कृष्णदेव राय जी के द्वारा, या कह सकते हैं कि कृष्णदेव राय जी सबसे शक्तिशाली राजा रहे विजयनगर साम्राज्य के। और उन्होंने अपनी मदर के नाम पर, मां के नाम पर एक और नगर बसाया था जिसको नगलपुरम के नाम से जानते हैं। तो ये सवाल यहां पर बनता है कि कृष्णदेव राय द्वारा स्थापित नगर का क्या नाम है? नगलपुरम, जो उन्होंने अपनी मां की याद में बनवाया था।
उसके बाद है तेनालीराम, जो एक बहुत ही विद्वान, बहुत ही बुद्धिमान व्यक्ति थे। वो हमेशा जो है कृष्णदेव राय को अपनी बुद्धिमत्तापूर्ण सलाह दिया करते थे। तो कृष्णदेव राय के दरबार में तेनालीराम रहा करते थे। कृष्णदेव राय की मृत्यु पंद्रह सौ उनतीस में हुई थी, ठीक है। उसके बाद आते हैं कि हम्पी नगर का संबंध किस साम्राज्य से है? विजयनगर साम्राज्य से। तो हम्पी नगर यानी कि विजयनगर साम्राज्य को हम्पी नगर से भी जाना जाता है, जो आज तमिलनाडु में स्थित है। अगला सवाल है, विजयनगर का वर्तमान नाम क्या है? हम्पी। हम्पी का नाम किस स्थानीय देवी देवता के नाम से जाना जाता है? पंपा देवी के नाम से। हम्पी को किस वर्ष राष्ट्रीय धरोहर घोषित किया गया? 1976 में। देखिए अब हमें क्या क्या देखना है इसमें। पहली बात तो हम्पी नगर का संबंध जो है विजयनगर साम्राज्य से। आज क्या नाम है? हम्पी। और हम्पी का नाम कहाँ से आया? पंपा देवी से। और ये इसको इतना इंपॉर्टेंस दिया गया इस साम्राज्य को जानने के लिए राष्ट्रीय धरोहर के रूप में इसको घोषित कर दिया गया 1976 के अंदर। इसी तरह से इसको विश्व के पुरा पुरान स्थल जो हैं, विश्व के पुरातत्व स्थल जो हैं, उनमें भी 1986 के अंदर 1986 में ये दिया हुआ है। हम्पी को विश्व पुरातत्व स्थल पर कब घोषित किया गया? 1986 में। दो सवाल इंपॉर्टेंट हैं। राष्ट्रीय धरोहर घोषित किया गया 1976 में, 1976 में। विश्व पुरातत्व स्थल कब घोषित किया गया? 1986 के अंदर। अगला सवाल है, विजयनगर भारत के किस प्रांत में स्थित है? आज के तमिलनाडु में। हम्पी के नाम से जाना जाता है और हम्पी नाम पंपा देवी से आया है। तो इस तरह से कॉरिलेट करके आप लोग याद कर लेंगे। आगे चलते हैं। किस मुगल शासक ने कृष्णदेव राय जी का वर्णन किया है? देखिए, कृष्णदेव राय जी जो विजयनगर साम्राज्य के एक शक्तिशाली राजाओं में से थे, तो उनका जिक्र बाबर ने भी किया है। और विजयनगर साम्राज्य के साथ साथ एक और राज्य था दक्षिण भारत में जिसका नाम बहमनी था। तो विजयनगर का समकालीन दक्षिण भारतीय राज्य कौन सा था? बहमनी। सर्वेयर जनरल, भारत का प्रथम सर्वेयर जनरल। इसका क्या मतलब हुआ कि जो व्यक्ति सर्वे करता है, मानचित्र बनाता है और हमें ये बताता है, जानकारी देता है कि कौन सा साम्राज्य कहाँ पर है, इसकी क्या उपयोगिता रही होगी और उसमें क्या रहा होगा। तो ये जो सर्वेयर जनरल थे ये कॉलिन मैकेंजी थे। 1800 में इन्होंने विजयनगर साम्राज्य को खोजा। तो पहले सर्वेयर जनरल कौन थे? कॉलिन मैकेंजी। ये ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिकारी थे और 1800 में इन्होंने विजयनगर साम्राज्य की खोज की। अब देखिए, विजयनगर साम्राज्य किस वंश से संबंधित थे? संगम वंश। पहले शासक, देखिए मैं यहां पर आपको कुछ नाम बताऊंगा। पहले जो शासक थे वो संगम वंश से थे, उसके बाद थे तुलुव, फिर थे सुलुव। ये कुछ नाम थोड़ा अजीब लगेगा, बुक में आप पढ़ सकते हैं। और जो अंत में नाम आएगा वो था अराविंदु। कुछ नाम याद रखने हैं आपको, सुलुव, संगम, तुलुव, सुलुव और अराविंदु। ठीक है, तो जो पहले शासक थे वो किस वंश से थे? संगम वंश से। उसके बाद जो शासक आए, अंतिम शासक कौन था? अराविदु वंश का, ये भी मैंने आपको बताया है, अराविदु वंश का। ठीक है, उसके बाद आते हैं कि जो युद्ध था एक, जिसका नाम रखा गया था राक्षसी कांगड़ी कहा गया और तालीकोटा का युद्ध कहा गया, जिसकी वजह से विजयनगर साम्राज्य का अंत हुआ। तो ये 1565 ईस्वी में हुआ था और विजयनगर साम्राज्य की तरफ से प्रधानमंत्री राम राय ने युद्ध किया था। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि जो तालीकोटा का युद्ध है, राक्षसी कांगड़ी युद्ध है, जिसकी वजह से विजयनगर साम्राज्य खत्म हो गया था, वो 1565 ईस्वी में लड़ा गया था। इसके बाद जो अगला सवाल है, विजयनगर का जो प्रसिद्ध राजा था कृष्णदेव राय, वो कौन से वंश का था? मैंने तीन चार वंश आपको बताए, तो ये तुलु वंश का था, जो अंतिम राजवंश था। सबसे पहले संगम, फिर आपका ये क्रोनोलॉजिकल चेक कर लेना एक बार, पहले संगम वंश था, फिर सुलु वंश था, फिर तुलु वंश था, और जिसका जो अंत ये था राजा कृष्णदेव राय, ये तुलु वंश के थे। ठीक है, और अंतिम में थे अराविदु। तो ये आप चेक कर लेंगे। उसके बाद ये भी एक इंपॉर्टेंट सवाल है, जो एक जलाशय बनवाया था कृष्णदेव राय ने, जिसको कमलपुरम के नाम से जाना जाता है, तो इसके बारे में, कमलपुरम के बारे में जिन्होंने वर्णन किया था वो कौन थे? डोमिंगो पेश। इन्होंने बाजार के बारे में वर्णन किया था। दोनों सवाल आ सकते हैं कि जो कृष्णदेव राय जी ने जलाशय बनाया था उनके बारे में किस लेखक ने बताया है? डोमिंगो पेश ने, और उन्होंने बाजार के बारे में भी वर्णन किया है। अगला सवाल भी वही है, पंद्रहवीं शताब्दी के प्रारंभ में विजयनगर में किस जलाशय का निर्माण किया गया था? वही जिसके बारे में डोमिंगो पेश ने बताया, तो कौन सा था? कमलपुरम। ये नाम है इसका, आप चेक कर लेना, कमलपुरम। ठीक है, उसके बाद है यहां पर कमलपुरम। उसके बाद कमल महल के नजदीक एक बड़ा भवन किस नाम से जाना जाता? तो वहां पर एक कमल भवन महल था और वहां पर जो एक हाथियों का बड़ा भवन था उसको हाथियों का अस्तबल कहा जाता था। यह भी सवाल अक्सर पूछा जाता है। उसके बाद वही उसी व्यक्ति का नाम दोबारा आ गया है, डोमिंगो पेश। उन्होंने विजय का भवन किसे कहा गया है? महानवमी डब्बा। यहां पर मैं आपको सलाह दूंगा कि आप बुक को जरूर पढ़ें, क्योंकि महानवमी डब्बे का बहुत ज़्यादा योगदान है विजयनगर साम्राज्य में। उसके बाद हम चलते हैं कि धार्मिक केंद्र में सबसे ऊंची इमारत का क्या नाम था? गोपुरम। गोपुरम होता है, इसको मंदिर प्रवेश का द्वार भी कहा जाता है कि मंदिर में प्रवेश करने के लिए जो द्वार बनाए जाते हैं उसको गोपुरम कहा जाता है, और ये सबसे ऊंची इमारत भी है।
उसके बाद है कि नायकों द्वारा, अब ये नायक कौन थे इसके बारे में अभी आपको बताऊंगा, तीन नाम बताए, तीन बात बताई जाएंगी। एक राय के बारे में, राय कौन थे, एक नायक कौन थे और एक अमर नायक कौन थे। ये तीन बताएंगे, बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके ये, इनमें से भी एक सवाल आ जाता है। लेकिन अभी क्या सवाल है कि नायकों द्वारा विजयनगर साम्राज्य में गोपुरम कहाँ बनवाया गया था? तो ये मदुरई में, मदुरई एक शहर का नाम है, वहां पर नायकों ने विजयनगर साम्राज्य में गोपुरम बनवाया था। उसके बाद अगला सवाल है कि जो घोड़ी, घोड़ों के जो व्यापारी थे उनको क्या कहा जाता था विजयनगर साम्राज्य में? तो उनको कहा जाता है कुदिरई चेट्टी। ये आपको याद करना पड़ेगा, कुदिरई चेट्टी का मतलब है घोड़ों के व्यापारी। इसके बाद है भारत में बंदूक लाने का श्रेय किसको जाता है? देखिए पहले तीर और तलवारों से लड़ाई होती थी, तो सबसे पहले जो बंदूक है भारतवर्ष में कौन लेकर के आए थे? पुर्तगाली। तो ये सवाल भी बनता है, पुर्तगाली जो है बंदूकों को जो इंट्रोड्यूस कराया था भारत में वो पुर्तगालियों ने कराया था। उसके बाद है संस्कृत साहित्य में यूनानी तथा उत्तर पश्चिम से आने वालों को क्या कहा गया है? जो उत्तर पश्चिम से आते थे, यूनान से आते थे, उनको यवन कहा गया। ये भी सवाल पूछा जाता है। अब हम थोड़ा धर्म के बारे में बात करेंगे। विजयनगर साम्राज्य में जो धार्मिक भवन बने हुए थे उनके बारे में। तो सबसे पहला ही सवाल है कि विजयनगर में सबसे बड़ा मंदिर कौन सा था? यहाँ पर हम तीन चार नाम याद रखने हैं। देखिए पहला है विरूपाक्ष, बिल्कुल ठीक है, अभी मैं आपको आगे बताऊंगा। फिर है विट्ठल, ठीक है, उसके अलावा है पंपा देवी। ये तीन नाम आपको याद रखने हैं हम जब धर्म की बात कर रहे हैं। तो पहला ही सवाल है विजयनगर में सबसे बड़े मंदिर का क्या नाम था? तो ये जो सबसे बड़ा मंदिर था ये विरूपाक्ष का मंदिर था, वहां के देवता का नाम है विरूपाक्ष। और रथ की आकृति वाले मंदिर को किसे माना जाता था? विट्ठल देवता के मंदिर को। तीन नाम बताए थे मैंने आपको, विरूपाक्ष, विट्ठल और पंपा देवी। इसके बाद विजयनगर की स्थानीय माता देवी कौन थी? पंपा देवी। अब देखिए विरूपाक्ष जी का और पंपा देवी का क्या संबंध है कि विजयनगर में विरूपाक्ष के साथ किस देवी का विवाह उत्सव प्रतिवर्ष मनाया जाता है? पंपा देवी का। आखिरी बार रिपीट कर रहा हूं क्योंकि इंपॉर्टेंट है। विरूपाक्ष सबसे बड़ा मंदिर, रथ की आकृति वाला विट्ठल देव, और विरूपाक्ष और पंपा देवी का विवाह प्रतिवर्ष मनाया जाता है। इसके बाद जैसा हम बात कर रहे थे कि धर्म के बारे में बात कर रहे हैं, तो कितने मंदिर थे राजकीय केंद्र में? 60 से अधिक मंदिर थे। और इटली का एक यात्री था अब्दुल रजाक, जिसने यात्रा की थी विजयनगर साम्राज्य की। और विजयनगर साम्राज्य ने बताया, विजयनगर साम्राज्य के बारे में अब्दुल रजाक ने बता, बताया था कि दुर्गों की कितनी संख्या बताई, 7। दुर्गों की जो पंक्तियां बताई थी वो 7 है। अगला ही सवाल है हमारा, देखिए अब्दुल रजाक ने दुर्गों की कितनी संख्या बताई है? 7। ये वो सवाल आ गया जो मैंने आपको बताया था। तीन नाम मैं बताऊंगा, फिर से बता देता हूं, राय, नायक और अमर नायक। तो जो शासक थे उनको तो कहा जाता था राय, बिल्कुल ठीक है। और जो स्थानीय सैनिक होते थे उनको कहा जाता था नायक, ये मैंने लिख दिया यहाँ पर नायक, ठीक है। ये राय भी हो गए, नायक भी हो गए, स्थानीय सैनिक प्रमुख। और जो सैनिक प्रमुखों के साथ साथ प्रशासनिक कार्य भी किया करते थे उनको यहाँ पर लिखा है, सैनिक प्रमुख के साथ साथ प्रशासनिक कार्य करने वाले वर्ग को विजयनगर में क्या नाम दिया जाता था? तो वो नाम दिया जाता था अमर नायक। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये बात समझ में आ गई होगी। आगे चलते हैं, यहाँ लिखा भी हुआ है अमर नायक। उसके बाद है गजपति की उपाधि किस क्षेत्र के शासक लिया करते थे? गजपति, जैसे महाराजा अधिराज, ये ये सारी उपाधियां होती तो उड़ीसा के। कालीकट का वर्तमान नाम क्या है? कोझिकोड। कोझिकोड और कालीकट याद रखना है। हम्पी के भग्नावेश अवशेष किसने प्रकाश में लाए, कौन प्रकाश में लेकर के आया? मैंने आपको बताया था, यहां पर एक सवाल रिपीट भी हो जाता है। प्रथम सर्वेयर जनरल, शायद आपको याद होगा, प्रथम सर्वेयर जनरल ऑफ इंडिया, पहले सर्वेयर जनरल कौन थे? कॉलिन मैकेंजी, ठीक है। और कॉलिन मैकेंजी ने ही सन 1800 में हम्पी के भग्नावेश या अवशेष यही प्रकाश में लेकर के आए थे। विजयनगर साम्राज्य के बारे में इन्होंने ही बताया था, ठीक है। इसके बाद मैं आपको यहाँ पर एक जानकारी देता हूँ, जिसने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अगर आगे वो चाहते हैं कि आगे जो मैं ये वीडियो बनाने वाला हूँ, ये ये छठा चैप्टर है, बाकी के पांच चैप्टर, क्योंकि अब की बार जो एग्जाम में आएंगे वो ग्यारह अध्याय आएंगे। अगर आप चाहते हैं कि आने वाले चैप्टर्स के बारे में आपको पता लगे तो आप इसको सब्सक्राइब कर लें, और जो इससे पहले वाले जो चैप्टर्स हैं वो मैं डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक डाल रहा हूँ, आप देख करके उससे लाभान्वित हो सकते हैं। अगले चैप्टर तक का इंतजार करें, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।